Hello everyone, welcome to my channel. मैं हूं मनोज शर्मा और आज की क्लास में हम करने जा रहे हैं Class 12th का चैप्टर Death Of A Partner आगे कंटिन्यू। और आज जो क्वेश्चन करने जा रहे हैं बहुत अच्छा क्वेश्चन है, Executor Account कैसे बनता है till it is finally close, जब तक वो क्लोज ना हो जाए। सेम बनता है जैसे हमने रिटायरमेंट ऑफ पार्टनर में करा था, इंस्टॉलमेंट में पेमेंट करते हैं तो ज-, उसका अकाउंट कैसे बनता था याद करो, रिटायरमेंट के अंदर पार्टनर्स लोन अकाउंट बना रहे थे हम, तो कैसे बनता है वो देखते हैं। मैं एक क्वेश्चन लेके आया हूँ, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, 2019 CBSE बोर्ड में आया हुआ है। मैं रीड करता हूँ, आप देखिए। लिखा हुआ है A B and C were partners in a firm sharing profit and losses in the ratio of three two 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 one. C died on 30th June 2016. C death हो गई है 30th June 2016 में। After all necessary adjustment, his capital account showed a credit balance of rupees 70,600. हमने यानी कि उसको पे करना है, credit balance है। C executor was paid 10,600 on 1st July 2016 और हमने 10,600 की पेमेंट भी कर दी आफ्टर वन डे, एक दिन के बाद जब उसकी डेथ हुई। And the balance in 3 equal yearly instalment, और जो बैलेंस बचेगा उसकी 3 इक्वल ईयरली इंस्टॉलमेंट बनेंगी, स्टार्टिंग फ्रॉम 30 जून 2017 से स्टार्ट होंगी, with interest at the rate of 10%, 10% interest भी पे करना पड़ेगा ऑन द unpaid amount, जो unpaid amount होगा। The firm close its books on 31st March every year, firm अपने accounts 31st March को क्लोज करती है। Prepare C's executor account till the amount is finally paid, जब तक उसको फाइनली पेड नहीं होगा तब तक आपको Executor Account बनाना है। ऐसे करते हैं, देखते जाओ। अब बहुत आसान है, कोई मुश्किल नहीं होगा, ध्यान रख लो। Executor Account खोल लो आप, डेट का कॉलम खोलना होगा पर्टिकुलर और अपना अमाउंट का, 3 कॉलम एक साइड और 3 कॉलम एक साइड। अच्छा, 4 साल में ये अमाउंट पूरा होगा, क्यों होगा अभी बताता हूँ। यहाँ जरा वर्किंग नोट पे आ जाओ। सी की डेथ कब हुई है, डेट दे रखी है 30 जून 2016 में। याद रख लो Capital Account का बैलेंस हमें दे रखा है, सी का कितना अमाउंट है उसके Capital Account में 70,600। पहले तो हम Capital Account बनाएंगे सी का। अच्छा, इसने बना बनाया हमें दे रखा है कि उसके अकाउंट में इतना बैलेंस आया है आफ्टर ऑल एडजस्टमेंट, तो उसको ट्रांसफर करते हैं कहां पर, Executor Account में। आप याद करो पिछली क्लास में हमने एक क्वेश्चन भी करा था जिसमें जो बैलेंस आएगा डिसीज्ड पार्टनर का वो कहाँ ट्रांसफर करते हैं, Executor Account में। यदि उसको पेमेंट करनी है तो क्रेडिट साइड आएगा। हमने वहां डेबिट में लिखा था टू Executor Account, तो जब वो पोस्टिंग होगी एग्जीक्यूटर में किधर आ जाएगा, क्रॉस करके आएगा एग्जीक्यूटर। यहाँ पर आ जाओ, यहाँ डेट लिखो, डेट कौन सी है, जिस डेट को एक्सपायर हुआ पहले वो लिख दो। ईयर लिखो सबसे पहले 2016, फिर डेट लिख दो जून 30। और कौन से अकाउंट में, Capital Account को याद करो, डेबिट साइड में आपने लिखा होगा जो बैलेंस निकलता है to executor account, C's executor लिखा होगा। जब एग्जीक्यूटर में ट्रांसफर करेंगे, मैंने आपको बताया क्रॉस करके करते हैं एक लेजर से जब दूसरे लेजर में जाएगा, तो यहां पर लिख दो बाई सी कैपिटल, ये यानी कि सी के Capital Account से हमने बनाया है।
कितना अमाउंट दिखा रखा है ये रहा 70,600। एक गलती मोस्टली स्टूडेंट क्या करता है कि अमाउंट जो उसको पेड करा 10,600 लिखा हुआ है क्वेश्चन में, वो उसके Capital Account में लिखता है, जो कि गलत है। हमेशा कहां पर पेमेंट होगी? Executor Account में। क्यों? जिसकी डेथ हो गई उसको तो पेमेंट आज होनी नहीं, किसको पेमेंट होनी है? Executor को, तो Executor Account में लिखो। जब हम अमाउंट पे करेंगे तो एंट्री क्या लिखेंगे? हमारी लाइबिलिटी डिस्चार्ज हो रही है जिसको पे करना है, तो executor account debit to bank account लिख दो डेट यहाँ, कौन सी डेट को दिया? 2016 को, और जुलाई 1 लिखी हुई है डेट, ये देख लो। ये ये क्वेश्चन हमने यहीं लिख दिया एक तरीके से। यहाँ लिख दो बैंक अकाउंट, कैश भी लिख सकते हो बैंक भी, दोनों ठीक है। कितना अमाउंट आएगा? 10,600। अब चेक करते हैं कि उसको आगे फ्यूचर में कितना पे करना है। देखो टोटल उसके Capital Account में 70,600 दिख रहा है, क्वेश्चन में देख लो। इतना अमाउंट पेड कर दिया तो बैलेंस कितना बचेगा? अब 60,000 आउटस्टैंडिंग है उसको देना, जिसको हम 3 साल में रीपे करेंगे, उसको ईयरली इंस्टॉलमेंट बनेगी इक्वली। तो ईयरली इंस्टॉलमेंट बनाए तो 20,000 के बनेगी टुगेदर विद इंटरेस्ट। कैसे बनेगी इंस्टॉलमेंट यही लिख लो जरा, मैं बता देता हूँ आपको। ये रहा इंस्टॉलमेंट बनाओ, लिख लो यहाँ इंस्टॉलमेंट 60,000 और डिवाइडेड बाई 3 करो तो 20,000 की तो इंस्टॉलमेंट आएगी और इसमें प्लस इंटरेस्ट भी आएगा, अभी याद रखना। अब वो यहाँ कैलकुलेट करते हैं। देखो पहले इंटरेस्ट कैलकुलेट होगा, पूरे साल का जो इंटरेस्ट बनेगा हमेशा आउटस्टैंडिंग अमाउंट पे बचेगा। आउटस्टैंडिंग अमाउंट कितना है? 60, इसके ऊपर इंटरेस्ट बनता है 6,000 रुपी, 10% से करो तो। लेकिन क्योंकि डेथ यहाँ पर हुई है, पेमेंट कब होगी? इस ईयर में नहीं, ये ईयर तो 31 मार्च 2017 को क्लोज होगा, तो वहां तक का इंटरेस्ट निकलेगा। इसमें यही पॉइंट है बस, क्योंकि डेथ जनरली आपको कब दिखेगी? बिगिनिंग ऑफ द ईयर पे नहीं दिखेगी, मिडल ऑफ द ईयर में दिखेगी, यानी कि ड्यूरिंग द ईयर में दिखेगी। जब ड्यूरिंग द ईयर में है तो जितना इंटरेस्ट इस ईयर का आएगा, किस ईयर का ये देखो, ये बताता हूँ यहाँ, यहाँ लिखो 2017 और मार्च लिखो, आज आपकी क्लोजिंग डेट आ गई क्योंकि accounts क्लोज करने हैं। पेमेंट तो अभी हमने यहाँ करी नहीं, पेमेंट कब करेंगे? एक साल बाद, यानी कि 30 जून 2017 में। तो यहाँ तो ईयर क्लोज हो रहा है, तो यहाँ तक का इंटरेस्ट निकालो बस, कितना इंटरेस्ट बनता है देखो ये रहा, ये इंटरेस्ट पहले भाई सबसे पहले ये 9 मंथ का बनता है, ये समझ आ रहा है कैसे बना 9 मंथ का? भाई डेथ कब हुई थी उसकी? 30 जून को, और हमने जो क्लोज करने अकाउंट कब क्लोज करने, अब क्लोजिंग डेट आ गई, तो क्लोजिंग डेट पे अभी पेमेंट तो कर नहीं रहे इंस्टॉलमेंट की ना इंटरेस्ट की, लेकिन हमारी मैचिंग कॉन्सेप्ट क्या बोलती है कि इस ईयर तक जितना आपका एक्सपेंस बनता है वो आपको शो करना होगा। तो कितने मंथ का बनेगा? 9 मंथ का ही, तो वो निकाल लो। 60,000 के ऊपर 9 मंथ का इंटरेस्ट निकालो, कितना बन गया? 9/12 और डिवाइड इंटू करो 10/100 करते हो तो 4,500 आएगा। भाई पूरे साल का तो बनता है 6,000, 10% सीधा हो गया, लेकिन आपको कन्वर्ट करना होगा 9 मंथ में, क्योंकि इंटरेस्ट यहाँ तक जो बना पे तो करा नहीं हमने, लेकिन यहाँ तक कितना बनता है 9 मंथ का, तो ये आ गया।
अब उसको कितना ड्यूज रह गया, पेमेंट तो अभी हुई नहीं, अगले साल पेमेंट होगी, तो यहाँ उसका बैलेंस शीट ही लिखो, यहाँ डेट लिखो, कौन सी डेट आएगी, 2017 मार्च। इस ईयर में तो हमने एक ही पेमेंट करी है, ध्यान रख लेना कौन सी, जो 10,600 की थी। आज उसका बैलेंस इतना बच गया, याद रखना। बैलेंस शीट कितना आ गया, इधर का टोटल कर लो, seventy four, seventy five thousand one hundred आ रहा है, 75,100 आ रहा है। बैलेंस आ जाएगा, ये तो बन गया आपका 5 0 1 कैरी हो गया, उसके बाद ये 4, 64,500 इस ईयर में पे करना है, ऐसे ये वाला ईयर बना। अब नेक्स्ट ईयर पे आ जाओ, नेक्स्ट ईयर डेट डालो, ईयर तो 17 रहेगा आपका, ये देखो ये वाला, ये तो क्लोजिंग डेट है, क्लोजिंग के बाद ओपनिंग डेट क्या बनेगी, ईयर यही रहेगा, अप्रैल फर्स्ट आ जाएगा, लिखो अप्रैल फर्स्ट। कितना बैलेंस उसकी तरफ आज ड्यू है आपका, लिखो बाई बैलेंस बीडी। भाई ये जो आपने फॉरवर्ड करना है ध्यान रख लेना, कहाँ से, ये रहा, ये जो कैरी डाउन निकाला इस ईयर तक जो है एक साल 31 मार्च 17 तक इतना अमाउंट उनको पे करना है, लिख दो वो यहाँ 64,500। अब हमारी इंस्टॉलमेंट की बारी आएगी, कौन सी डेट को एक साल पूरा होगा, देखो इस डेट से लेके इस डेट तक 17 तक, तो इंटरेस्ट भी बनाना पड़ेगा 3 मंथ का, क्योंकि देना तो पूरे 12 मंथ का इंटरेस्ट है। हमने यहाँ 9 का क्यों लिखा था वो भी लॉजिक समझ लो, यहाँ पूरे 12 का नहीं लिख सकते, क्यों नहीं लिख सकते, मैचिंग कॉन्सेप्ट क्या बोलती है हमें कि जितना आपका एक्सपेंस बनता है उतना ही शो करना होगा उस ईयर के अंदर। अब यहाँ लिखो डेट डालो यहाँ 2017 और जून ही लिखो, ये जून 30। पहले तो इंटरेस्ट बनाओ, कितना इंटरेस्ट बना भाई, इंटरेस्ट 3 मंथ का निकालना होगा, आप ध्यान रखना। 60,000 थी आपकी आउटस्टैंडिंग अमाउंट, उसी के ऊपर जो है 3/12 और इंटू टेन अपॉन हंड्रेड, ये चीज़ समझ आ रही है। 15, देखो पूरे साल का 6,000 बन गया, कैसे बन गया बताता हूँ आपको। 60,000 के ऊपर 10% यदि निकालने हैं तो होल ईयर का कितना बन जाएगा, 6,000 रुपी। हमने वो स्प्लिट ही तो करा है, बस ये रहा, और क्या किया, 6 ही तो बना आपका इंटरेस्ट एक साल के अंदर। भाई 4,500 यहाँ दिखा, यहाँ 6 नहीं दिखा सकते, क्यों नहीं दिखा सकते, इस डेट तक जितना एक्सपेंस आपका बनेगा पेड कर रखा हो आपने वो दिखाना है, अनपेड है तब वो दिखाना है, क्लियर है। यहाँ तक हमारा बना इतना, तो ये चीज़ समझ आ गई। अब इंस्टॉलमेंट की बारी आ गई, क्योंकि एक साल पूरा हो गया, यहाँ पर आ जाओ। इधर लाइबिलिटी इंक्रीज होगी, क्योंकि लाइबिलिटी की नेचर क्या है, क्रेडिट, और जब भी वो इंक्रीज होगी तो किधर लिखते हैं, क्रेडिट। इंटरेस्ट पे करना है हमने उसे, तो लाइबिलिटी इंक्रीज हो रही है तो क्रेडिट आएगी। अब डिस्चार्ज कर रहे हैं यानी कि पेमेंट कर रहे हैं तो डेबिट आ जाएगी। हर कॉन्सेप्ट समझ के कल चल पड़ो। ये लिखो यहाँ जून 30, ये रहा, और 2 करो यहाँ पर बैंक, कैसे आएगा वो भी सुन लो आप, ये रहा भाई। इंस्टॉलमेंट आपने कितने की बनाई थी, 20,000 की, और उसमें एक साल का इंटरेस्ट, ये रहा। मैं यहाँ आपको शो करके दिखाता हूँ जिससे आपको और क्लियरिटी होगी। प्लस करो 4,500 तो इंटरेस्ट एक था, ये तो बना था नाइन मंथ का, ये थ्री का, तो पूरे साल का ही तो हमने देना है। लिख दो ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड, ये रहा। क्लियर हो गया? साल की पेमेंट कर दी हमने, मतलब एक साल यहाँ से जिस डेट को डेथ हुई थी यहाँ तक चेक करो, एक साल बना, इंस्टॉलमेंट हो गई और इंटरेस्ट हो गया। अब इसी के अंदर क्लोजिंग जब डेट आएगी तो इंटरेस्ट आपको दिखाना होगा कि हमारा इंटरेस्ट कितना और बन गया। अब हमारा इंटरेस्ट बनेगा फोर्टी थाउजेंड अमाउंट पर, कैसे बनेगा वो भी आपको बताता हूँ। पहले तो डेट लिख लो टू थाउजेंड एटीन और यहाँ लिखो मार्च थर्टी फर्स्ट, यहाँ लिखो अब आई इंटरेस्ट कैसे आएगा वो भी आप समझ लेना। भाई ये देखो आपका आज अमाउंट रह गया फोर्टी थाउजेंड, कैसे रह गया फोर्टी वो भी समझ लो। टोटल इधर कितना दिखता है आपको सिक्सटी सिक्स थाउजेंड, उसमें से कितने की पेमेंट कर दी हमने थर्टी जून तक ट्वेंटी सिक्स की, बच कितना गया हमारा फोर्टी थाउजेंड। तो फोर्टी के ऊपर इंटरेस्ट बना दो नाइन मंथ का, क्योंकि क्लोजिंग डेट यहाँ है तो नाइन का ही बनेगा, जैसे इसमें हमने नाइन का बनाया था, थ्री का इसमें लिख देंगे। कितना आ गया ये नाइन बाई ट्वेल्व हो गया और इंटू करो टेन अपॉन हंड्रेड। भाई करोगे तो इसको तो ये आपका थ्री थाउजेंड रुपी आ जाएगा इस साल का नाइन मंथ तक का। भाई पूरे साल का चार हज़ार बनेगा, चार को स्प्लिट करो, हमें नाइन मंथ का यहाँ चाहिए तो नाइन मंथ का दिखाया। क्यों नाइन मंथ का दिखाया? क्योंकि जो आपका आउटस्टैंडिंग अमाउंट है जून के बाद वो कितना बचता है फोर्टी थाउजेंड, तो उसके ऊपर इंटरेस्ट जो बनेगा बनता तो एक साल का कितना है चार हज़ार, क्योंकि टेन परसेंट से करोगे तो फोर थाउजेंड बना, लेकिन उसको स्प्लिट करके दिखाना होगा इस ईयर में, तो यहाँ क्लोज हो रहा है हमारा तो नाइन मंथ बने, नाइन का दिखा दो। अब इसको क्लोज कर दो, इसको क्लोज करते हो तो देखो सिक्सटी नाइन थाउजेंड आ गया, ये लिखो सिक्सटी नाइन, ये रहा सिक्सटी नाइन, और ये आपका बन जाएगा फोर्टी थ्री थाउजेंड आज आउटस्टैंडिंग। कौन सी डेट को टू थाउजेंड एटीन, और यहाँ लिख देना March thirty first to balance C D. ये आज इतना बैलेंस बचा हुआ है, अभी उसको पे करना। क्लियर है? इसको आगे फॉरवर्ड करो। अब यहाँ लिखो डेट सबसे पहले 2018, अगले दिन की डेट बनाओ, कौन सी डेट है मार्च है। जब ये आगे ब्रॉड डाउन बनेगा तो इससे एक दिन आगे की डेट क्या आएगी अप्रैल फर्स्ट, लिखो अप्रैल फर्स्ट, ये रहा आई बैलेंस बीडी, कितना बैलेंस बचता है वो दिखाओ पहले। बैलेंस बीडी ये बचता है आपका फोर्टी थ्री थाउजेंड, लिख दो फोर्टी थ्री। अब वही इंटरेस्ट, क्योंकि पेमेंट की बारी आएगी अब जून में थर्टी जून को, तो यहाँ तक का इंटरेस्ट भी बनाना है। जैसे यहाँ तो हमने नाइन मंथ का ही लिया, थ्री मंथ्स का यहाँ लो, क्यों लो क्योंकि इस डेट को आप पेमेंट करने जा रहे हो अब जून में थर्टीएथ को, तो यहाँ इंटरेस्ट बनेगा थ्री मंथ का। भाई यही फोर्टी थाउजेंड को हमने जो है स्प्लिट कर रखा है, जैसे यहाँ सिक्सटी को स्प्लिट करा था कि सिक्सटी थाउजेंड का इंटरेस्ट नाइन मंथ का इसमें दिखाना होगा क्योंकि मैचिंग कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग, और थ्री मंथ्स का इसमें। ऐसी फोर्टी थाउजेंड के ऊपर जो है पूरे साल का तो बनता है चार हज़ार रुपये, नाइन मंथ का इसमें दिखा दो और जो है थ्री मंथ्स का इसमें दिखा दो, लिख दो इंटरेस्ट कितना आएगा भाई आपका जो बन गया फोर्टी थाउजेंड इंटू करो यहाँ पर थ्री बाई ट्वेल्व और इंटू करो टेन अपॉन हंड्रेड, ये थ्री मंथ का इंटरेस्ट है, वो बनेगा वन थाउजेंड रुपी। क्लियर हो गया। अब इसकी पेमेंट कर दो, यहाँ लिखो पेमेंट की डेट क्या है टू थाउजेंड एटीन है और लिखो जून थर्टी और यहाँ लिखो टू बैंक। अब ये भी समझाता हूँ कितना आएगा। ये देखो ट्वेंटी थाउजेंड की तो आपकी इंस्टॉलमेंट है, नाइन मंथ का तो इंटरेस्ट एक बना था three thousand, one thousand three month का बना था, पूरे साल का तो चार हज़ार ही बनेगा, फोर्टी थाउजेंड पे चार ही आया है, लिख दो ट्वेंटी फोर थाउजेंड आ गया क्लियर। ये ये रहा, ये इस डेट को आया। अब क्लोजिंग डेट आ रही है तो जो इंटरेस्ट अब आउटस्टैंडिंग अमाउंट कितना रह गया आज हमारे पास ट्वेंटी थाउजेंड। कैसे पता चला है देखो फोर्टी फोर थाउजेंड बनता है, फोर्टी फोर में से थर्टी जून टू थाउजेंड एटीन तक हम ट्वेंटी फोर दे चुके, तो कितना बच गया आज हमारे पास ट्वेंटी थाउजेंड, उस पर नाइन मंथ का इंटरेस्ट लिखो यहाँ। ये ही पॉइंट इसमें समझने वाला है। यहाँ लिख दो मार्च थर्टी फर्स्ट बाई इंटरेस्ट करो नाइन मंथ का, क्योंकि इस डेट से लेके मार्च तक नाइन मंथ ही बनेंगे। भाई कितना बन जाएगा ट्वेंटी थाउजेंड, ट्वेंटी थाउजेंड कहाँ से आया समझ आ गया होगा, बता दिया मैंने फोर्टी फोर और इस डेट को पेमेंट हो गई इतने की, तो ट्वेंटी बच गया। करो नाइन बाई ट्वेल्व और into ten upon hundred, clear है। अब इसको करते हो तो ये फिफ्टीन हंड्रेड आ जाएगा। ये क्लोजिंग डेट आ गई। अब ये क्लोजिंग डेट पे क्लोज करो अकाउंट को, लिखो यहाँ पर टू थाउजेंड नाइनटीन और ये लिखो मार्च थर्टी फर्स्ट आ गई। टू करो बैलेंस सीडी, कैसे निकलेगा अभी वहाँ से आ जाएगा। भाई उधर का टोटल कर लो कितना बन गया फोर्टी फाइव फाइव हंड्रेड हो गया, लिखो forty five five hundred, forty five thousand five hundred, clear है। उसमें से ट्वेंटी फोर हटा दो तो ट्वेंटी वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड आ जाएगा इस डेट को। अब नेक्स्ट ईयर पे चलो, ये थर्टी फर्स्ट है, यहाँ जाओ टू थाउजेंड नाइनटीन और यहाँ लिखो अप्रैल फर्स्ट, यहाँ लिखो बाई बैलेंस बीडी। ये लास्ट ईयर आ रहा है अब हमारा बैलेंस बीडी कितना आ रहा है ट्वेंटी वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। अब फिर इंटरेस्ट थ्री मंथ का, क्योंकि यहाँ पेमेंट करने जा रहे हैं कौन सी डेट को, जून में, ध्यान रख लेना थर्टी, तो इंटरेस्ट बनाओ थ्री मंथ का। भाई अभी दोबारा एक्सप्लेन कर दूंगा तब आपको और क्लियर हो जाएगा कैसे बनेगा। Twenty thousand rupee outstanding amount पे लगना था, थ्री बाई ट्वेल्व करो और इंटू करो टेन अपॉन हंड्रेड, करते हो तो फाइव हंड्रेड हो गया। टोटल बन गया इधर ट्वेंटी टू थाउजेंड। अब पेमेंट कर दो, ये लास्ट ईयर ही तो था आपका, थर्टी और टू कर दो बैंक। कैसे आया वो भी समझाता हूँ अभी आपको। ये रहा भाई ट्वेंटी थाउजेंड की तो इंस्टॉलमेंट है, इसमें इंटरेस्ट हमने दो स्प्लिट करके लिखे थे, टोटल तो टू थाउजेंड ही बनेगा, हमेशा इसी पे बनेगा, हर जगह ऐसे ही चेक करोगे उसी पे बनेगा। यहाँ पर आपने इंटरेस्ट जो बनाया था ट्वेंटी की इंस्टॉलमेंट और सिक्सटी थाउजेंड पे बनाया था तो सिक्स थाउजेंड बना।
दूसरे वाले में ट्वेंटी थाउजेंड था, फिर हमने फोर्टी थाउजेंड पे बनाया, फोर्टी में से ट्वेंटी की प्रिंसिपल अमाउंट हटाओ तो ट्वेंटी बना, ट्वेंटी आ गया और उसके ऊपर इंटरेस्ट जो दो पार्ट में करके दिखाया, ये कितना बच गया ट्वेंटी टू थाउजेंड। खत्म हो गया क्वेश्चन हमारा। ये था ये क्वेश्चन, क्लियर है? ये हमें ऐसे क्यों करना पड़ता है वो भी कॉन्सेप्ट समझ लो। डेथ के अंदर ज़्यादातर चांसेस बनेंगे क्योंकि डेथ पार्टनर की जो है बिगिनिंग ऑफ द ईयर पे नहीं होगी। बिगिनिंग ऑफ द ईयर हो तब तो कोई प्रॉब्लम नहीं, पूरे साल का इंटरेस्ट लिख देंगे। भाई ड्यूरिंग द ईयर में हुई है तो जब इंस्टॉलमेंट पे करेंगे तो इंस्टॉलमेंट तो एक साल बाद पे करेंगे जून से, लेकिन क्लोजिंग हमारी मार्च में आएगी, तो मार्च तक जितना इंटरेस्ट बनता है वो यहाँ दिखाओ, और जो इंस्टॉलमेंट जब पे करोगे जो बच गया आपका अमाउंट वो यहाँ दिखा दो। जैसे नाइन मंथ का यहाँ दिखाया, थ्री का यहाँ दिखाया, ऐसे ही सेकंड इंस्टॉलमेंट में हमने करा, नाइन मंथ का इसमें दिखा दिया, थ्री का इसमें यहाँ पेमेंट करी थी। ऐसे ही थर्ड इंस्टॉलमेंट में कर दिया, नाइन का यहाँ दिखाया, थ्री मंथ्स का यहाँ जब पेमेंट कर रहे हैं, तो ऐसे बनता है ये आपका executor account till it is finally closed. अब इसका एक छोटा सा टॉपिक बन गया सेक्शन थर्टी सेवन, वो नेक्स्ट क्लास में कर लेंगे। आप यहाँ तक प्रैक्टिस कीजिए, कोई भी डाउट लगता है you ask in comment section. आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है प्लीज़ इसको लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching my video. Next class में जल्दी मिलते हैं।